ताजा तकन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें महराष्ट में इस साल होने वाले विधान सबा चुनाओं में भारती जनता पार्टी और सिवसेना गडबंदन के बीच सिटों के बटवारे को लेकर अभी कोई अंतिम फैसला नहीं लिया हुआ है इससे पहले 50-50 फार्मूले की काफी चर्चा हो चुकी है लेकिन माना जा रहा है कि यह सिट बटवारे का व्योहारिक फार्मूला नहीं होगा 2014 के विधान सबा चुनाओं के दोरान दोनों पार्टियों ने सिटों पर सहमती न होने के बाद अलग-अलग चुनाओं लड़ा था और बिजेपी के तरफ से ऐसे संकेत मिल रहे हैं कि वह राज की राज की कुल 288 विधान सबा सिट में से 135 से जादा सिटों की मांग कर सकती है कुछ चेतरी पार्टियों को सामिल करते हुए बड़ा गडबंधन बनानी के लिए विजेपी और सिशेना दोनों को 135-35 सिटों पर सहमत होना पड़ेगा जिससे बाकी 18 सिटे छोटे सहयोगियों के 20 बाटी जा सके लेकिन पिछले कुछ समय विजेपी में सामिल हो रहे है सिटिंग एमिले और टिकिट के दावेदारी की बड़ती संख्या से विजेपी के लिए 155 सिटों के कोटे पर ठीके रहना मुश्किल हो रहा है विजेपी के अंद्रूनी सुत्रों का कहना है कि सभी दावेदारी को संतुष्ट करने के लिए विजेपी को कम से कम 150 सिटों की जरूरत है 2014 के विधान सभा चुनाओ में सिटों पर सहमती ना होने के बाद तूट गया था गडबंधन पिछली बार के चुनाओ में विजेपी ने 122 और सिवसेना 63 सिटों पर हासिल की थी जीत इस बार 6 निर्दली विधायकों का भी समर्थन हासिल है कॉंग्रेस और NCP से 4 विधायकों ने इस्तीफा देकर बीजेपी का दावन ठामा है और इसी के साथ समाज राजनीती से जुड़ी होई खबरों को देखने के लिए देखते रहे प्रहा टाइम्स